सुप्रभात बच्चों, स्वागत है आपका हिंदी कक्षा में। तो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी पाठ्य पुस्तक आरना में से एक बहुत ही सुंदर कविता जिसका नाम है हमारे त्योहार। देखा, त्योहार सुनकर सबके चेहरों पर मुस्कान आ गई ना? ऐसे ही होते हैं त्योहार। तो आप जानते हैं, हमारा देश भारत विविध त्योहारों का देश है। यहाँ विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। सभी के अपने अपने त्योहार हैं। भारत के लोग सभी त्योहारों को आपस में मिलजुल कर मनाते हैं। इससे देश की एकता बढ़ती है तथा लोगों में प्रेम भाव विकसित होता है। तो आइए हम भी सब मिलकर पढ़ते हैं पाठ पंद्रह। पाठ पंद्रह, हमारे त्योहार। तो बच्चों, देख रहे हैं ना सबसे पहले कौन से त्योहार का चित्र है? दशहरा, जो हमने अभी अभी मनाया था। दशहरा, जिसे विजयदशमी के नाम से भी जाना जाता है, यह हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। इस दिन भगवान राम ने रावण का वध किया था तथा देवी दुर्गा ने महिषासुर राक्षस पर विजय प्राप्त की थी। इसी त्योहार को असत्य पर सत्य की जीत की खुशी में मनाया जाता है। तो आइए पढ़ते हैं हम कविता। लो आ गया त्योहार दशहरा, धूमधाम हो रही है भारी, जगह जगह पर राम लीला की हो रही है तैयारी। दशहरा बीता दिवाली आई, घर घर खुशियाँ लेकर आई। जगमग जगमग दीप जले हैं, रात को फुलझड़ी पटाखे जले हैं। तो अब अगला जो त्योहार है दिवाली, जो कुछ ही दिनों में आने वाली है। दिवाली को दीपों का त्योहार कहा जाता है। इस दिन भगवान राम चौदह वर्ष का वनवास काट कर अयोध्या वापस लौटे थे और अयोध्या वासियों ने दीप जलाकर उनका स्वागत किया था। क्रिसमस आया, खुशियाँ लाया, सेंटा क्लॉज उपहार लाया, नए नए कपड़ों में सजकर खाते केक मिठाई, मिलकर खुशियाँ मनाते हमारे ईसाई भाई। तो आप देख रहे हैं ना चित्र जिसमें एक बढ़िया सा क्रिसमस ट्री है, सुंदर सुंदर टॉफीज और गिफ्ट्स के साथ सेंटा क्लॉज खड़े हुए हैं। क्रिसमस यानी कि बड़ा दिन।
ये त्योहार ईसा मसीह के जन्मदिन की खुशी में मनाया जाता है और ये हर साल 25 दिसंबर को आता है। रोजों के दिन बीत गए, ईद खुशियाँ लेकर आई, गले मिलकर बधाई देते हमारे मुस्लिम भाई। हम तो खाते मीठी सेवैयां, ईद मुबारक कहते सबको, बड़े देते हैं ईदी हमको। तो बच्चों, ईद ईद हमारे मुस्लिम भाई मनाते हैं, जिसमें वो मीठी मीठी सेवैयां बनाकर एक दूसरे से गले मिलकर सबको ईद मुबारक कहते हैं। तो दिवाली, दशहरा, ईद और क्रिसमस के बाद हमारा त्योहार आता है होली। सबको मस्त बनाने वाली अब आई है होली निराली। रंग भरी पिचकारी लेकर हम मस्तों की टोली चलती, राह चलतों को खूब है रंगती। बैर भाव भूलो सब अपना, मस्ती में मस्त मन हर्षाओ अपना। होरी रे रसिया, होरी रे रसिया, आज बिरज में होरी रे रसिया। तो देखा आपने, ऐसे ही गुनगुनाते, हँसते, गाते इतने सारे त्योहार हम अपने देश में मनाते हैं और ये सभी त्योहार हमें एक रहने की और सबके साथ प्रेम की भावना रखने की शिक्षा देते हैं। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ आप सबको ये कविता पसंद आई होगी और कविता के ही रूप में आपने सभी त्योहारों का आनंद भी लिया होगा। अब आपका गृह कार्य है, आपको भी इस कविता को दो से तीन बार दोहराना है और याद करना है। तो बच्चों, मैं जल्द ही मिलूँगी आपसे। धन्यवाद।